हेलो फ्रेंट स्वागत है आप सबका हमारे चैलेल एकसल मुक्रमी मेरा नाम है दोस्तो मुकल जैन दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपके समझ डिसकस करूँगा एक ट्रिक तो चलिए देखते हैं वो ट्रिक क्या है दोस्तो अभी आपके सामने शीट देख रही है और इ यहां पर हमाय सामने एक शीट नई क्रियेट हो जाएगी अगर हमें एक और शीट चाहिए तो फिर से हमें क्लिक करना होगा यहां पर तो इस तरीके से हमाय सामने शीट आती जा रही है और अगर आपको इसका रिनेम करना है इसका कोई लेम डिक्लियर करना है तो यहां पर पी जाके आपको डबल क्लिक करना होगा तो आप यहां पर शीट 1 सेट हो जाएगा और आप इसका कोई भी नेम यहां पर दे सकते हैं इस तरीके से अगर आपको नेम देना है तो फिर से यहां पर आपको डबल क्लिक करना होगा यहां पर फिर से आप नेम दे सकते हैं इस तरी काफी हमारा समय जाएगा और हमें काफी महनत भी करनी पड़ेगी तो इसको बचले के लिए आज में आपको बताने वाला हो कि आपको आप इसको आटोमेटिक कैसे जोनलेट कर सकते हो कैसे नेम आपके डिकलेर हो जाएंगे सारी शीटों के आज की ट्रिक वही है तो दोस्तों उससे पहले में क्या करता हो इन दोनों शीटों को स्लेट करके यहां पर डिलीट कर देता हूँ आप माल लुझे मुझे मंथलेम के हिसाफ से साइख शीटों के लिए खेते हैं जयसे जनुरी, फर्रवरी मार्च, अप्राए मुझलै यहां पर मैंने लिखा month, एक जामपल ले रहते हैं, जैसे month name है, तो लिखा मैंने जैसे jam, और यहां पर इसको drag कर दिया, तो यहां पर हमाय सामने सारे month आ गए, अब हमें क्या करना है, इस month name के साफ से हमें trash sheet चाहिए यहां पर, तो उसको कैसे करेंगे, सबसे पहले हम इसको select करनेंगे, उसके बाद दोस्तो जाएंगे insert पर, यहां पर आपको मिलेगा दोस्तो pivot table का option, यहां पर इसको आप select कर लोगे, तो यह आपके सामने यह pop-up box आजाएगा, create pivot table, उसके बाद अब क्या करोगे, existing word sheet पर click करोगे, और यहां पर location select कर लोगे, यह, see, कोई भी location हम select कर लिजेगा, यहां की, और यहां पर कर देंगे, सीधे, ok, तो होगा गया, यहां पर आपकी pivot table create हो जाएगी, यहां पर आपको, जो field है, उसका name दिखेगा, month, आप इसको क्या करोगे, यहां से drag करके सीधे, इसको filter में, यहां पर drag कर दीजेगा, तो यह filter पे आपने जब जैसे drag कर दोगे, वैसे ही आपके सामने आ जाएगा, यह, जिसमें लिखाओगा month और all, अगर आपकी कोई field name कुछ और होगा, तो यहां पर कुछ और नजर आएगा, उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या, एक simple सा step करना है, यहां पर option पर जाना है, show report filter pages, आप यहां पर सीधे click कर दीजेगा, और यहां पर एक pop-up box आजाएगा, आप simple इसको ok कर दीजे, तो होगा क्या, जितनी भी आपकी name थे, वो सारे यहां पर create हो गए, यह देखिए, लेकिन इसमें अभी दोस्तों एप problem हो रहा है, कि हर sheet में हमें यह दिखा रहा है, month, jan, fam में भी यह दिखा रहा है, तो इसको एक सार डेट करने के लिए आपको लोग करोगे क्या, आप किसी भी sheet में चले जाओगे, और यहां पर करोगे, रैट लिक, उसके बाद क्या करोगे, आप लोग यहां पर select all sheet कर दोगे, तो यह सारी sheet आपकी select हो जाएगी, अब आपको क्या करना है, A और B column select करना है यहां पर clear पर जाना है, और यहां पर clear all कर देना है, तो अब आपकी यह blank sheet हो गई, और आप हर किसी में जाओगे तो आपको यह blank sheet ही दिखेगी, और जैसा आप देख रहे हो, सारी sheet create हो गई है, और sheet भी बिल्कुल blank है, तो हमें यही करना था, दोस्तों मैं आशकर तो यह व प्रेज फॉलोग कर लिजे, एक्सल विद मुकुल, तब तक लिए दोस्तों धलनेवाद, गुलबाए